सो गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस नए वीडियो पर। मैं आज आपको railway group D या फिर एनटीपीसी के जो भी joining latter आ रहे हैं सभी छात्रों के लिए मैं बताने वाला हूं कि उस फॉर्म को आप किस तरह से भर सकते हैं। तो सीधे चलते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर बिना किसी देरी के, और वीडियो को विदाउट स्किप किए आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। कितने सारे पेज में फॉर्म दिए जा रहे हैं डिवीज़न से कि काफ़ी लड़के कंफ्यूज हो जा रहे हैं कि फॉर्म को कैसे भरे। तो ठीक है, आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि सारे फॉर्म को कैसे भरना है, ए टू जेड मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं। तो ठीक है, वीडियो में बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आए तो। सबसे पहला फॉर्म अपना करेक्टर सर्टिफिकेट। यहाँ तीन आपको स्टम्प दिखेंगे इस फॉर्म में। सबसे पहले ऊपर में आपको यहाँ एक, दो और ये तीन। सबसे पहला वाला जो है आपको आपके कॉलेज में सिग्नेचर कराना होगा आपके प्रिंसिपल से, और स्टम्प इस तरह का गोल वाला लगाना होगा। एक गोल वाला स्टम्प आप लगाना ना भूलिएगा, और सिग्नेचर प्रिंसिपल का रहेगा जहां आपने लास्ट अंतिम पढ़ाई की थी। और बीच वाले में यहाँ सेकंड वाले में आपको एसडीओ या एसडीएम से आपको कराना है। यहाँ सब डिविजनल मजिस्ट्रेट लिखा हुआ है और इस तरह का मुहर और यहाँ पर सिग्नेचर जो आपको adra division का है तो यहाँ पर आपको एसडीएम का ही लिखा जा रहा है कि एसडीएम को लेके जाना होगा। तो मैंने यहाँ अनुमंडल पदाधिकारी मतलब एसडीओ से कराया है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फिर भी आप अगर कोशिश करें कि एसडीएम का सिग्नेचर और मुहर लेके जाएं। To be obtained for gazetted, कोई भी गजेटेड ऑफिसर, ये लास्ट वाला जो अंतिम वाला है ये वाला, यहाँ पर आपको अपना नाम लिख देना है, श्रीमती कुमारी जो भी हो, और यहाँ आपके पिताजी का नाम, और यहाँ लास्ट टू यहाँ टू ईयर लिख देना है, और यहाँ आपका नाम लिख भर देना है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ आप अस्पताल के किसी भी गजेटेड ऑफिसर या फिर बीडीओ से करा सकते हैं। मैंने यहाँ बीडीओ से कराया है। और जहाँ आपका ब्लॉक पड़ता है वहाँ का प्लेस और डेट भर दीजिएगा उस दिन का, बस। अगला फॉर्म आपका इस तरह का करेक्टर ऑफ सर्टिफिकेट रहने वाला है। मिस्टर एंड मिसेस, आपको यहाँ अपना नाम लिख देना है। दूसरा में डॉटर सन, यहाँ आपका पिताजी का नाम होगा, और यहाँ पर भी आपको अपना नाम लिख देना है और यहाँ प्लेस लिख देना है। और ये अभी किसी भी गजेटेड ऑफिसर से इसको कराना है। मैंने यहाँ अपने कॉलेज के प्रिंसिपल से यहाँ सिग्नेचर कराया है। तो और नीचे सेम है, ऊपर जैसे आपने भरा नीचे भी आपको सेम उसी तरह से भरना है। बस आपको यहाँ पर किसी दूसरे गजेटेड ऑफिसर से यहाँ सिग्नेचर कराना है। यहाँ ये देखिए, और गोल वाला स्टम्प लेना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो सेकंड फॉर्म ये हो गया। आप चलते हैं तीसरे फॉर्म की ओर। तीसरा फॉर्म आपका हो जाता है आइडेंटिटी सर्टिफिकेट, जिसे परफॉर्मा कहा जाता है। सर्टिफाइड that, यहाँ आपको अपना नाम भर देना है। यहाँ पर आपको आपका पिताजी का नाम भर देना है। थर्ड में यहाँ ऑफ विलेज, आपका गांव का नाम, पोस्ट।
पुलिस स्टेशन और डिस्ट्रिक्ट भर देना है। स्टेट और पिन कोड आप अपना भर दिया, यहाँ फ़ोटो लगा दीजिएगा। और ध्यान रहे यहाँ पर जहाँ आप फ़ोटो सटाएंगे वहाँ पर भी आपको गजेटेड ऑफिसर का सिग्नेचर विद स्टाम्प ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ सर्कल मतलब सीओ से कराया था अपने ब्लॉक में, तो आप सीओ से भी करा सकते हैं या फिर बीडीओ से भी करा सकते हैं। यहाँ फ़ोटो में भी आपको ज़रूरत पड़ेगी। और नीचे तरफ देखेंगे तो आपको यहाँ पर दिखेगा मार्क ऑफ आइडेंटिफिकेशन। जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था तब आपने कौन सा मार्क दिया था, मतलब आइडेंटिफिकेशन मार्क कौन सा दिया था, तो वही वाला आपको यहाँ पर भर, भर लेना है। दो ठो आइडेंटिफिकेशन मार्क लग रहा, तो आप आराम से यहाँ भर लीजिएगा याद करके। और यहाँ आप अपना सिग्नेचर कर दीजिए। और ये देखिए यहाँ पर गजेटेड ऑफिसर का यहाँ सिग्नेचर करा लीजिएगा। जो फोटो में सिग्नेचर है सेम सिग्नेचर यह यहाँ पर भी कराना है आपको। और नीचे जो यहाँ पर अटेस्टेड यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ भी आपको सेम उसी ऑफिसर से करा लेना है। यानी आपको इस फॉर्म में तीन जगह, पहला, दूसरा और तीसरा है आपका यहाँ नीचे, यहाँ तीन जगह आपको सेम ऑफिसर से करा लेना है। इस फॉर्म में ज़्यादा कुछ नहीं, डिक्लेरेशन दिया गया है। यहाँ आप पढ़ सकते हैं कि पढ़-, पढ़ना चाहेंगे तो पढ़ लीजिए, या फिर आप सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट यहाँ अपना सिग्नेचर कर दीजिए, नेम ऑफ कैंडिडेट अपना कैंडिडेट भर दीजिएगा और अपने पिताजी का नाम यहाँ भर दीजिएगा। ऐसे में बस आपको इसमें और कुछ नहीं करना है, बस खत कंप्लीट हो गया। आप सीधे चलते हैं अगले फॉर्म पर। आपको ये वाला फॉर्म जो आप सत्यापन फॉर्म, attestation form, ये आपको ज़रूर ध्यान से भरना है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले तो मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ ऊपर में यहाँ एक, दो और तीन कुछ नोटिस दिया गया है, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। मैं ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा अगर मैं ज़्यादा पढ़ने जाऊँगा तो। मैं आपको फॉर्म कैसे भराना है बस ये बता रहा हूँ। सबसे पहले आप यहाँ फ़ोटो का आकार देख लीजिए, ये फाइव सेंटीमीटर बाय सेवन सेंटीमीटर का एक फ़ोटो लगाना है। हालांकि पासपोर्ट साइज फ़ोटो उतना का ही आता है, तो आप फ़ोटो लगा लीजिएगा। और ये जो नोटिस दिया गया है एक, दो और तीन में आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिए, अन्यथा मैं आगे बढ़ता हूँ। नंबर पूरा नाम, यहाँ आपको अपना सरनेम और इधर आपको नाम आपका डालना है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ कुल नाम और यहाँ नाम, नाम पहले नहीं होगा, ये ध्यान में रखते हुए आप भरिएगा। और दूसरी बात, दूसरा नंबर पर है पूरा पता। यहाँ आपको अपना विलेज, पोस्ट, थाना जो भी हो, डिस्ट्रिक्ट सिंहभूम, झारखंड वारखंड, आप कहीं से भी हो, आपको आपका पूरा पता यहाँ भर लेना है। तीन नंबर पर वही सेम, अगर आप एक ही पते पर रहते हैं तो आपको सेम पता यहाँ भर लेना है, अन्यथा आप अगर दूसरे पते पर रहते हैं, आपका वर्तमान पता अलग है और स्थायी पता अलग है, तो आप यहाँ अपने दूसरे पते को भी भर सकते हैं। और ख बी में जो दिया गया है, ये आप पाकिस्तान के निवासी है तो यहाँ तो ऑब्वियसली नो ही होगा, तो यहाँ आंख बंद करके आप नो लिख दीजिएगा, क्योंकि पाकिस्तान का निवासी तो कोई है नहीं यहाँ।
यहाँ चार में दिया हुआ स्थानों का विवरण आपको यहाँ भरना है। चार में यहाँ जो जैसे मैंने भरा है फॉर्म बर्थ से टिल नाउ तक, मतलब आपको भरना है आप कहाँ पर रहे हैं। आप कहीं हो सकता है कोई कोई बाहर भी रहता है, दूसरा ज़िला या राज्य में रहते हैं। मैं जहाँ पैदा हुआ हूँ और जहाँ मेरा गांव है मैं वहीं पर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ लिखा फॉर्म बर्थ से टिल नाउ अभी तक अपना गांव का पूरा पता मैंने यहाँ दे दिया है, पोस्ट विलेज जो भी हो, और साथ में मैंने यहाँ पर ज़िला अपना लिख दिया है, जो अपना ज़िला है आप भी यहाँ अपना भर दीजिएगा। अगर आप कहीं बाहर रहते हैं तो कब से कहाँ तक रह रहे हैं वो लिखिएगा, और कहाँ रह रहे हैं यहाँ पर भरिएगा, इस इस जगह पर भरिएगा कहाँ रह रहे, और वहाँ का डिस्ट्रिक्ट लिख दीजिएगा यहाँ पर। इसके बाद इसके अगले पेज पर चलते हैं। यहाँ लिखा हुआ है नाम, राष्ट्रीयता, इस जन्म स्थान, व्यवसाय, डाक और स्थायी पता। तो आपको सबसे पहले यहाँ पिता का पूरा नाम, यहाँ पर आपको अपने पिताजी का पूरा नाम भरना है, नेशनलिटी इंडियन होगा, और जन्म स्थान आपके पिताजी ने जहाँ जन्म लिया है वहाँ का जन्म स्थान भर दीजिएगा। और आपके पिताजी क्या करते हैं, फार्मर हो या फिर कोई बिजनेसमैन हो या फिर गवर्नमेंट जॉब में नौकरी करते हो, कुछ भी हो यहाँ पर आप भर दीजिएगा। और उसका पता आप डाकघर, आपके पिताजी का जन्म स्थान का जहाँ पोस्ट ऑफिस है, आपके नज़दीकी पोस्ट ऑफिस का पता यहाँ भर दीजिएगा। और आप चाहे तो यहाँ पर पूरा अपना आपके पिताजी का जो विलेज है, पोस्ट जो भी हो, आपका स्थायी पता पूरा भर दीजिएगा यहाँ पर। आपको दूसरे नंबर पर अपने माताजी का मतलब मदर का नाम लिखना है, यहाँ पर अपने माताजी का नाम लिख लीजिए, नेशनलिटी इंडियन ही होगा, सेम ही होगा। और जन्म स्थान आपका यहाँ बदल सकता है, आपका जन्म स्थान आपके मामा घर का हो सकता है, आपके नाना जो भी हो, आपके मम्मी का जहाँ घर था पहले वहाँ का आप भर दीजिएगा। और ऑब्वियसली आपकी माँ तो हाउसवाइफ या फिर कोई अगर काम करती है तो उसका नौकरी पेशा भर सकते हैं, दीजिएगा। और पता तो यहाँ सबका पता यहाँ ध्यान दीजिएगा, सब में सेम होगा, क्योंकि आपके भाई बहन तो कोई अलग जगह से है नहीं, और ये चीज़ नेशनलिटी सबका सेम होगा, ये दो चीज़ हमेशा सेम ही रहेगा। इसके बाद आप शादीशुदा है तो यहाँ पति पत्नी का भर दीजिएगा। अगर आपके भाई बहन है तो यहाँ भाई बहन का नाम लिख लीजिएगा, नेशनलिटी तो इंडियन होगा, यहाँ पर आपको पता ही है वो क्या करते हैं, यहाँ पर आप लिख दीजिएगा। स्टूडेंट है तो स्टूडेंट, गवर्नमेंट जॉब है तो गवर्नमेंट जॉब कर दीजिएगा। भरना है यहाँ पता आपको सेम ही भरना है। यहाँ आपको दिया हुआ है पुत्र या पुत्रियों के संबंध में सूचना यदि उनका अध्ययन रहना दूसरे देश में हो रहा हो। अगर दूसरे देश में आपका कोई रहता है तो यहाँ आपको भरना पड़ेगा। राष्ट्रीयता आपको यहाँ इंडियन भर लेना है। जन्मतिथि, जन्मतिथि आपको यहाँ अपना भर देना है। वर्तमान उम्र आपकी कितनी है यहाँ भर देनी है। मैट्रिक परीक्षा आपने कितनी उम्र में पास की है यहाँ लिख देना है। जन्मतिथि किस ज़िले में है अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख देना है।
जिले एवं राज्य जहां आप मौलिक रूप से निवासी है, आपका डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख देना है। जिले एवं राज्य जहां आपके पिता मौलिक रूप से निवासी है, सेम डिस्ट्रिक्ट होगा आपका, ये तीनों को सेम भर लेना है। आपका जो भी धर्म है यहाँ लिख दीजिएगा। इसके बाद यहाँ लिखा हुआ है बी में, are you member of such caste scheduled tribe, yes और नो। आप अगर एस टी एस सी कोई भी हो या से बिलोंग करते हैं तो यहाँ आप हाँ लिखिए और यहाँ साइड में एस टी कर दीजिएगा। अन्यथा अगर आप ओ बी सी से बिलोंग करते हैं नहीं लिखिएगा और यहाँ ब्रैकेट में ओ बी सी लिख दीजिएगा। मतलब आपको पंद्रह वर्ष से जहाँ जहाँ आपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन हासिल किया है, कॉलेजों में पढ़े हैं, वहाँ का आपको लिखना है। स्कूल का नाम यहाँ पर आपको लिखना है जहाँ टेंथ में आप पढ़े थे, कब वहाँ प्रवेश किए थे और कब आप वहाँ स्कूल छोड़े थे और कौन से बोर्ड से पास हुए थे टेंथ का एग्ज़ाम, यहाँ आपको लिख देना है। अपना इंटर वाला कॉलेज या कोई भी आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कहीं भी डिप्लोमा हो या आईटीआई कुछ भी किए हो, वहाँ कब प्रवेश किए थे और कब छोड़े थे, सबका डिटेल्स भर के यहाँ पर लास्ट में आपको यहाँ पर उसका बोर्ड लिख देना है। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। सबसे ऊपर में आपको दिया हुआ है ग्यारह नंबर पर, क्या आप में से किसी अधीन कार्य आप अगर कहीं जॉब कर रहे हैं तो वहाँ का आपको सारा डिटेल्स यहाँ आपको भर लेना है। आपने नौकरी कब छोड़ी थी, आप कहाँ काम करते थे, किस पद में थे, सारा डिटेल्स आपको यहाँ इस जगह पर भर लेना है। तो मेरी ज़रूरत का चीज़ नहीं था तो मैंने यहाँ नहीं भरा। यहाँ बारह नंबर पर, बारह नंबर के जितने भी यहाँ नंबर दिए गए हैं, अगर आपको पढ़ना है तो पढ़ लीजिए, अन्यथा आप सब में आंख बंद करके नौ लगा दीजिए। इसके बाद नीचे आपको बारह नंबर में यहाँ पर कुछ नहीं भरना है। तेरह में आप देखिए यहाँ पर आपको अपने इलाके के दो जिम्मेदार व्यक्तियों के नाम या दो ऐसे व्यक्तियों के नाम जो आपको जानते हों, आपके घर के सामने वाले दो किसी का भी नाम लिख दीजिएगा। यहाँ पर आपके चाचा के भाई बेटे कोई भी हो, किसी का भी नाम लिख दीजिएगा जो आपको जानते हो यहाँ पर। और लास्ट में अपना यहाँ सिग्नेचर कर दीजिए। बस ये फॉर्म भी इस तरह से कंप्लीट हो जाता है। यहाँ आपका आ जाता है क्षतिपूर्ति प्रमाण पत्र, आइडेंटिटी सर्टिफिकेट। निम्नलिखित में से किसी एक से प्रमाण पत्र हस्ताक्षर करवाना है। आपको यहाँ पर एक से आठ तक में किसी एक ऑफिसर से आपको यहाँ सब ऑफिसर बीडीओ है, एसडीओ है, प्रखंड विकास पदाधिकारी मतलब बीडीओ है, पोस्ट मास्टर है, पंचायत निरीक्षक है, किसी से भी आपको यहाँ पर सिग्नेचर कराना है इस क्षतिपूर्ति प्रमाण पत्र पर। यहाँ नीचे में ये देखिए, यहाँ पर इस तरह से जैसे मैंने यहाँ सिग्नेचर करवाया है, आपका गोल वाला मुहर ज़रूरी है, अनिवार्य है, और यहाँ उसका सिग्नेचर लगेगा। और यहाँ पर आपको अपना नाम भर देना है, यहाँ आपको अपने पिताजी का नाम और यहाँ पिछले आप टू ईयर लगा दीजिएगा ना बस। और यहाँ प्लेस जहाँ आपका ब्लॉक है वहाँ का प्लेस आप सिग्नेचर किससे करवा रहे हैं, कहाँ से करवा रहे हैं, वहाँ का प्लेस और तारीख भर दीजिएगा।
Unified mandate form for payment, जो भी हो आपका पेमेंट वाला सिस्टम, उसमें आपको सबसे पहले अपना नाम भर लेना है। यहाँ पर पीएफ नंबर तो आपको अभी तक मिला नहीं है, जिसके कारण आप नहीं भर सकते हैं। डिपार्टमेंट आपका डिवीज़न यहाँ भर लेना है। इसके बाद यहाँ पर बैंक का डिटेल्स आपको भरना है, बैंक का नाम, ब्रांच, बैंक का ब्रांच, बैंक का आपका पूरा फुल एड्रेस यहाँ भर देना है। अकाउंट किस टाइप का है, सेविंग है तो सेविंग, करंट है तो करंट लिखेगा। बैंक अकाउंट का नंबर यहाँ पर दीजिएगा, nine digit M I C R code दीजिएगा यहाँ पर। इसके बाद I F C code यहाँ भर दीजिएगा और यहाँ डेट भर दीजिएगा और यहाँ सिग्नेचर कर दीजिएगा। इसके बाद बैंक के जो मैनेजर है इस तरह से अपना मुहर लगाकर यहाँ पर सिग्नेचर कर देंगे तो बस आपका ये इस फॉर्म में भी आपका काम ख़त्म हो जाता है। आपका अगला फॉर्म है पी आर ए एन प्राण। यहाँ पर आपको 3.5 सेंटीमीटर बाय 2.5 सेंटीमीटर का एक फ़ोटो लगाना है, जो कि आपका लगभग स्टम्प साइज से छोटा, थोड़ा सा बड़ा, जो कि आपको गेट पास साइज में आएगा। तो यहाँ आपको कर लेना है और यहाँ पर सिग्नेचर और लेफ्ट थंब सिग्नेचर या फिर लेफ्ट थंब इम्प्रेशन कुछ भी आपको आपका यहाँ डालना है। या इसमें आपको कुछ नहीं भर, सीधे आपको सेक्शन ए में आ जाना है। यहाँ पर आपको आपका फर्स्ट नेम, यहाँ फर्स्ट नेम आपका भर लेता है, अगर मिडिल नेम है तो भर लीजिए और लास्ट में आपका लास्ट नेम भर दीजिएगा। आप मेल है तो मेल में टिक कीजिए, फीमेल है तो फीमेल में। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर भर लेना है। यहाँ आपको पेन नंबर भर लेना है। पाँच नंबर में यहाँ देखिए आपको फादर्स फुल नेम, आपको यहाँ अपने पिताजी का नाम भरना है। अगर मिडिल नेम है तो मिडिल नेम भर दीजिए और अन्यथा लास्ट नेम आपके पिताजी का दे दीजिए। छः नंबर में आपको यहाँ पूछा जा रहा है विलेज, यहाँ पर भर दीजिएगा, विलेज पोस्ट लिख दीजिएगा, पीएस थाना भी लिख दीजिएगा और डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर लिख दीजिएगा। लास्ट में यहाँ आपका स्टेट बचता है और लास्ट में कंट्री जो कि हमारा इंडिया है, इंडिया यहाँ भर दीजिएगा और पिन कोड आपके वहाँ का भर दीजिएगा जो भी हो। अगर आपका परमानेंट एड्रेस प्रेजेंट एड्रेस के साथ सेम है तो यहाँ टिक लगा दीजिए, अन्यथा अगर आपका अलग है तो यहाँ दोबारा से आपको यहाँ भरना पड़ेगा, सेम ऊपर जैसे भरे यहाँ भी वैसे भर दीजिए पिन कोड। और लास्ट में आपको यहाँ मोबाइल नंबर देना है, नौ नंबर में जो है यहाँ आपका करंटली आपका मोबाइल नंबर दे देना है यहाँ पर। और इसके सेकंड पेज पे चलते हैं अभी के दस नंबर पर आपको यहाँ अपना ईमेल आईडी भर देना है, जो भी आपका ईमेल आईडी है। ग्यारह में आपका बैंक अकाउंट का टाइप भरना है, सेविंग या है करंट है, जो भी हो आप टिक लगा दीजिएगा। बैंक का डिटेल्स आपको भरना है, यहाँ पर अकाउंट नंबर सबसे पहले में आपको देना है। इसके बाद बैंक का नाम यहाँ आपको भर देना है, बैंक का ब्रांच जो भी हो यहाँ भर दीजिए और बैंक का एड्रेस यहाँ फुल एड्रेस भर दीजिएगा यहाँ पर।
इसके बाद पिन कोड भर दीजिएगा। बैंक जहाँ है वहाँ का पिन कोड भरिएगा। यहाँ पर R I F C code भरिएगा और M I C R code bank का यहाँ भर दीजिएगा। इसके बाद आपको नीचे में यहाँ कहीं भी आपको कुछ भरने की ज़रूरत नहीं है। अगला फॉर्म सेक्शन सी जो है यहाँ आपको बताता है कि आपका नॉमिनी डिटेल्स भरना है। नॉमिनी का फर्स्ट नेम, अगर मिडिल नेम है तो भर दीजिएगा, अन्यथा लास्ट नेम भर दीजिएगा। इसके बाद नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ यहाँ भर दीजिएगा। आपका रिलेशन क्या है नॉमिनी के साथ यहाँ भर दीजिएगा। नॉमिनी के गार्जियन का नाम आपको यहाँ भरना है, उनके पिता का नाम भरना है। यहाँ पर आपको नॉमिनी के पिता का नाम भर देना है। और ये सब में आपको कुछ नहीं भरना है, यहाँ कुछ नहीं भरना है, आपको सीधे चले आना है एकदम नीचे। नीचे आपको यहाँ दिख रहा होगा यहाँ सिग्नेचर और लेफ्ट थंब, यहाँ आपको सिग्नेचर और लेफ्ट थंब की ज़रूरत होगी और यहाँ आपका नाम होगा। अंतिम में यहाँ पर कुछ नहीं है, फॉर्म आपका सब कंप्लीट हो चुका है। लास्ट में आपको मैं बताने वाला हूँ कि आपको अपने डिवीज़न पर आप अपने joining letter के साथ क्या क्या जेरोक्स कॉपी लेके जाना है, यहाँ साफ लिखा गया है। सबसे पहले लिखा गया है एक नंबर पर duly self attested photocopy PAN card का आपको जेरोक्स लगेगा जिसमें सेल्फ अटेस्टेड ज़रूरी है। सेकंड में आपको यहाँ photocopy of first page passbook का आपका फोटोकॉपी लगेगा और ध्यान दीजिएगा आपका फ़ोटो जहाँ चिपका हुआ है वहाँ बैंक का स्टाम्प होना चाहिए, ज़रूरी है। थर्ड नंबर पर आपको दिया गया है वन कैंसिल चेक। बैंक से आप चेक चेक बनवा लीजिएगा बैंक से, जो इस भी बैंक में आपका खाता है वहाँ, और चेक बुक में आप चेक पहला चेक में कैंसिल लिख के आपको बस वो दे देना है वहाँ डिवीज़न पर, और कुछ नहीं करना है। चार नंबर पर copies of academic certificate self attested, आपको हर कॉपी पर सेल्फ अटेस्टेड करना है। जितना भी आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट है हर सब में आपको सेल्फ अटेस्टेड करके ही लेके जाना है, आप जितने तक भी पढ़े हैं। पाँच नंबर में आप जाता है photocopy of voter ID card का। छः नंबर में पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपको पाँच ठो ज़रूरत है और स्टम्प साइज का चार कॉपी ज़रूरत होगा। सेवन नंबर पर आपको अपना आधार कार्ड जिसमें सेल्फ अटेस्टेड ज़रूरी है, और ध्यान दीजिएगा हर जेरोक्स का आपको दो दो कॉपीज कर लेना है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस तरह के इन्फॉर्मेशन वीडियो मैं हमेशा अपने चैनल पर लाते रहता हूँ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।